दोस्तों, आप सभी लोगों को, मेरी यूट्यूब फैमिली को नवरात्र की हार्दिक शुभकामनाएँ सभी लोगों को, छोटे बड़े सभी को। और फ्रेंड्स, आज मैं कुछ प्लांट्स के बारे में बताऊंगी कि और वो इतना ऑर्गेनिक fertilizer है कि आपके अगर एक बार पौधे में महीने में या दो महीने में डाल देंगे तो फ्रेंड्स फूलों से इतना भर जाएगा, इतना भर जाएगा कि आप संभालना मुश्किल हो जाएगा फूलों को। तो इन फूलों के साथ में आप सभी लोग बने रहिए हमारे साथ में अंत तक और पूरा वीडियो वॉच कीजिए फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, क्या है कि जब हम ये देखिए हमारे पास बोगनबेलिया तो बहुत तरह की लगी, कम से कम सात पाँच सात कलर लगे हुए हैं हमारे पास और हर कलर अलग अलग हैं। कुछ तो नीचे मैंने लगा रखा है और कुछ ये है। और ये देखिए फ्रेंड्स, अभी भी मैं टिप करती चली जाती हूँ, उनको कट कर देती हूँ क्योंकि घना और भूसी होता रहेगा। क्योंकि मैंने कुछ पौधे ऊपर से नहीं मैंने किए थे तो वो देखिए लौंग जैसे हो गए, काफ़ी बढ़ते ऊपर को चले जाते हैं। तो अगर छोटा सा प्लांट्स रखना है तो इनको नीचे नीचे कट करते रहें और नीचे नीचे फैलते रहेंगे तो ये ऊपर को नहीं जाएंगे। तो फ्रेंड्स, कुछ एक दो तरह के रखें, कुछ जो है ड्रॉप वैरायटी बना करके रखें, कुछ लॉन्ग वैरायटी रखें तो अच्छे लगते हैं फ्रेंड्स फूल। और अडेनियम भी इस समय खूब भर भर के फ्लावरिंग हो रही है। तो फ्रेंड्स, कोई केयर नहीं इन फूलों में है। जो आज पौधों के बारे में, जिस प्लांट्स के बारे में बताऊंगी, इन पौधों के ज़्यादा कोई केयर नहीं करनी पड़ती फ्रेंड्स, बस थोड़ी थोड़ी केयर देखनी पड़ती, देख रेख, और ना ज़्यादा fertilizer की आवश्यकता पड़ती है। आप कोई भी fertilizer थोड़ा सा किचन बेस्ट बेस्ट निकाल करके आप डाल दीजिए तो आपको फूलों से भर देगा और गार्डन में चार चांद लगा देगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स कि हमारी कितनी तरह की बोगनबेलिया लगी हुई है। और भी हम कभी टाइम मिला तो मैं नीचे भी दिखा दूंगी, नीचे जो पोर्शन में है, बीच के पोर्शन में है, वो भी दिखा दूंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, ये पार्चुलका का जो है नाइन ओ क्लॉक पौधा, तो इस समय अगर आप कटिंग नहीं करके लगाए हों तो अभी भी लगा सकते हैं फ्रेंड्स, अभी भी टाइम है लगाने का, और भर भर के फूल आएंगे फ्रेंड्स। हमारे तो बहुत एरिया में मैं कभी भी नहीं लगाती हूँ, सच बताऊँ आपको कि कभी मैं ये नहीं करती हूँ कि सर्दियों में डोरमेंसी में चले गए हैं पौधे तो इनको बचा करके रख लूँ या संभाल के रखूँ, मैं बिल्कुल नहीं बचा करके रखती हूँ और इसमें इसी में लगे रहते हैं, इसी में तैयार होते रहते हैं और पूरा जंगल की तरीके गार्डन पूरा भर जाता है, क्योंकि इनके सीड्स कहीं ना कहीं गिरते रहते हैं और अपना तैयार होते रहते हैं। तो फ्रेंड्स, उस fertilizer के बारे बारे में मैं बताऊंगी जो मैंने डाली है। और ये देखिए बैगन में थोड़े कीड़े उड़े लगने लगे हैं, तो इनमें भी fertilizer को डालूँगी और देखिए अभी लास्ट में मैं दिखाती हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, सेम का भी है, सेम इसमें अपने आप उगाई है। जब मैंने इसके सीड्स भी बहुत गिरते रहते हैं, बहुत उखाड़ के फेंकती रहती हूँ, तो इस समय भर भर के इसमें पारचुलका में फ्लावरिंग होने लगी है। और कुछ एरिया में मैं अभी ले जाके अभी दिखाती हूँ, क्योंकि मैंने उसमें कोई केयर नहीं किया था फ्रेंड्स, बिल्कुल भी नहीं केयर किया था। तो मैंने सोचा था कि इसको मैं उखाड़ करके फेंक दूँगी, यहाँ से हटा दूँगी रास्ता, दूसरी जगह बनाऊँगी। लेकिन फिर फ्रेंड्स मेरा मन हो गया कि अपने आप वो उगने लगी, तो मेरा एकदम से विचार बदल गया। मैंने कहा चलिए कोई बात नहीं। तो ये फ्रेंड्स देखिए कि इनको ऐसे अलग अलग करके ऐसे हटा दें, क्योंकि मेरा विचार था बिल्कुल हटाने का, क्योंकि कुछ समय पहले मैंने उखाड़ करके फेंक दी थी। और ये इतना हार्डी पौधा होता है कि जल्दी सूखता भी नहीं है, पानी ना इसमें ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है। तो अगर पानी डालने में आप थोड़ी नहीं डाल पाते, खुले एरिया में रखा है, पौधे पौधे रखे हैं, तो उसको यही पौधा लगाएँ। अब ये फ्रेंड्स देखिए कि कूड़ा के ढेर के तरीके हो गया इकट्ठा। अब ये मैं fertilizer जा रही हूँ बनाने। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब किए बिना ना जाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। ये देखिए कॉफ़ी का है दस रुपये का पैकेट। तो मैंने सोचा कि चलिए फ्रेंड्स ये कॉफ़ी का ही आज इनमें थोड़ा सा डोज देती हूँ, पिलाती हूँ इनको कॉफ़ी। तो ये हमारे पंद्रह दिन जब होंगे जब ये पौधे बिल्कुल जीवित हो जाएंगे, है ना फ्रेंड्स। तो ये देखिए अभी थोड़े से इसमें डिब्बे में डाल करके इसको पूरा घोल तैयार करेंगे, क्योंकि ज़्यादा बड़े पॉट में बाल्टी में डालेंगे ना फ्रेंड्स तो ये घुलेगी नहीं। और इसको ढक्कन बंद करके इसको अब हिला दें, अच्छे तरीके से ढक्कन बंद कर दें। जब इसी इस तरह से बंद हो जाएगा तो हिला देंगे। देखिए जब ये बिल्कुल घुल गई तो झाग बन करके तैयार हो गई है। अब खूब बनाएंगे, ऐसे हिलाते रहेंगे तो खूब झाग बन करके पूरा डिब्बा भर जाएगा। तो मैंने ये देखा फ्रेंड्स, इसको हिला दिया। अब ये जो है इसमें दस रुपए के पैकेट में मैंने ये दस लीटर की बाल्टी में पूरा ही डाल दूँगी। ये देख रहे हैं फ्रेंड्स, इस तरह से मैं डाल दूँगी और इसमें और सब पौधों में इनको पिला दूँगी। पानी इन जड़ों में जब जाएगा ना तो बहुत जल्दी तैयार हो जाएंगे। और फ्रेंड्स यही आप लोग भी करिए अपने अपने गार्डन में, तो पौधों से इतना लद जाएंगे पौधे, किसी भी पौधे हों, चाहे गुलाब के हों या गुड़हल के हों, किसी के भी हों, सब में इसमें खूब ढेरों फ्लावरिंग होने लगेगी। तो फ्रेंड्स आप ज़रूर कमेंट्स करके बताएं कि मेरा वीडियो कैसा रहा और आप लोग कहाँ से देख रहे हैं फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें फ्रेंड्स। और इस समय नवरात्र शुरू हो गए हैं तो फ्रेंड्स नौ दिन तो बहुत अच्छे दिन रहेंगे, बड़ा अच्छा लगेगा, मन खुश रहेगा, पता ही नहीं चलेगा कब दिन निकल जाता है, निकल जाएगा फ्रेंड्स। ये देखिए मैंने इसमें सब डाल दिए हैं। तो आप भी सभी लोग अपना ख्याल रखें। Thank you.